Hello everyone, once again welcome you all on my channel Route to Physical Education. तो आज हम बात करने जा रहे हैं indoor और आउटडोर एक्टिविटीज़ के बारे में। वैसे तो हमने इनको डिस्कस किया था, लेकिन उतना डिस्कस नहीं किया था जितना करना चाहिए था। तो सबसे पहले बात करें अगर हम रिक्रिएशन इन indoor और outdoor is depend on the objective, यानी कि आपका ऑब्जेक्टिव क्या है, आपका उद्देश्य क्या है, आप क्या करना चाहते हैं। एक्टिविटी स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर के हिसाब से अब आप करना तो चाहते हैं हाइकिंग और कह रहे हैं मुझे indoor में करना है, ऐसे नहीं होगा। स्पेस नीडेड, आपको स्पेस कितना चाहिए, कितना होना चाहिए, इस, इस सब चीज। Combination of recreation activities are categorize as, तो ये अलग-अलग हैं, जैसे चार टाइप में बांट दिए, indoor active, indoor passive, outdoor active, outdoor passive, इनको समझते हैं। Indoor एक्टिविटीज की अगर हम बात करें तो indoor एक्टिव रिक्रिएशन वो रिक्रिएशन हो जाएगा जिसमें आप indoor में कर रहे हैं लेकिन वो बहुत एक्टिव है, जैसे कि बैडमिंटन खेलना, जिम्नास्टिक्स करना। Indoor पैसिव में अगर हम देखें तो indoor में है, जैसे घर में है और वीडियोस देख रहे हैं, कार्ड खेल रहे हैं, तो ये पैसिव। आउटडोर एक्टिव में आपका क्या हो गया, आउटडोर एक्टिव में आपका क्या हो गया, आउटडोर एक्टिविटीज, एक्टिविटीज वो सारी हो गई जिसमें आप बहुत ज़्यादा, जैसे वॉलीबॉल कुछ भी खेल रहे हैं। आउटडोर पैसिव में क्या हो गया, जैसे बाहर बैठ के आप, आप क्या कर रहे हैं, कोई सीनरी बना रहे हैं, कोई पेंटिंग बना रहे हैं, कोई मतलब कि वीडियो बाहर देख रहे हैं, या फिर बाहर जाके आप कार्ड्स खेल रहे हैं, चेस खेल रहे हैं, तो ये सारे आपके अलग-अलग पार्ट्स हैं। Indoor एक्टिविटीज़ की अगर हम बात करें तो मैनी एक्टिविटीज़ और sports are indoor due to weather effects, कि वेदर के इफेक्ट ना पड़े। जैसे कि अगर आप बैडमिंटन खेलें तो जो उसकी शटल है, उसकी शटल जो है वो हवा से इधर उधर चले जाती है, इसीलिए उसको indoor में खेला जाता है। Indoor में एक पर्टिकुलर एयर का टेम्परेचर बना रहता है और वहां पर हवा इतनी नहीं चलती है, ठीक है, जो कि उसके शटल को इफेक्ट कर दे। As we come to know that recreation carry no rules, यहाँ पर रूल्स नहीं होते आपको पता है, and regulation, so it can be played outdoor. तो बैडमिंटन आप आउटडोर भी खेल लो, क्यों जो indoor खेली जा सकती है उनको आउटडोर भी खेल सकते हो, ऐसा कोई मना नहीं करेगा, क्योंकि रिक्रिएशन में कोई रूल्स रेगुलेशन नहीं होता है। It is played, it is played during leisure time, यानी खाली टाइम में, for fun, so no monetary, यानी कि कोई फाइनेंशियली बेनिफिट्स अटैच नहीं होते इसके साथ। It would be better to avoid competitive sports from this list. तो कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट्स अलग चीज़ है और रिक्रिएशन बिल्कुल अलग चीज़ है। आउटडोर एक्टिविटीज़ की अगर हम बात करें तो ये बेटर क्वालिटी ऑफ लाइफ में, यानी कि फिजिकल, मेंटल और सोशल तौर पे हेल्प करती है। मैंने पीछे भी बताया आपको। इंडस्ट्रीज ऑफ रिक्रिएशन।
जैसे कि आपने सुना होगा बहुत सारी आउटडोर एक्टिविटीज़ ऐसी होती हैं जो कुछ कुछ करवाती हैं। जैसे आप गूगल पे भी सर्च करोगे तो कैंपिंग का आपको अलग अलग मिल जाएंगे प्राइजेस, किस तरीके से कौन कौन सी कंपनी कैंपिंग करवा रही है, आपको पूरा पैकेज दे देंगे। तो outdoor recreation is better than the indoor for health. Health purpose के हिसाब से देखा जाए तो आउटडोर आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है फिटनेस पर्पज से भी। It can be a means of maintaining, आपके मेंटेनिंग रिक्रिएशन। अब हम इसमें देखें तो जो आउटडोर एक्टिविटीज़ हैं वो हमेशा ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी indoor एक्टिविटीज़ से। Recreation program for various categories of people. अब इसमें देखो, ये आपकी शायद लास्ट वीडियो हो सकती है। तो रिक्रिएशन प्रोग्राम जैसे कि किस इंसान के लिए क्या करना है, recreation plays and activities are required for almost all stages, जितने भी है, चाहे कोई दस साल का हो, बीस साल का, पचास साल का हो या साठ साल का हो या फिर और भी उम्र का हो, तो हर किसी का इंटरेस्ट के हिसाब से, एप्टीट्यूड के हिसाब से अलग अलग रिक्रिएशन होता है। A child need different activities than adolescence. अब कोई बच्चा है, उसको देखना गेम खेलने में बहुत मजा आएगा, टीवी देखने, कार्टून देखने में बहुत मजा आएगा, कहीं कहीं बड़ों को भी आता है, लेकिन मोस्टली बच्चों को बहुत ज़्यादा मजा आएगा। वहीं बड़े उनके अलग इंटरेस्ट रहेंगे। तो उसी तरीके से वाइस वर्सा रहता है, यानी कि छोटों को जो चीज़ पसंद आएगी वो बड़ों को नहीं आएगी, बड़ों को जो पसंद आएगी वो छोटों को नहीं आएगी। अब variety of activities are present day, जैसे कि एक्टिव, पैसिव और कुछ इंडिविजुअल के हिसाब से, indoor आउटडोर के हिसाब से, वेरियस categories जैसे कि बच्चों के हिसाब से, एडोलसेंस के हिसाब से, एडल्ट्स के हिसाब से, बूढ़े बुजुर्ग ओल्डर के हिसाब से, इंडस्ट्री वर्क के हिसाब से, अलग अलग टीचर्स के हिसाब से, ऑफिस वर्कर के हिसाब से, और कोई भी रिक्रिएशन एक्टिविटी जो इंजॉय कर सकते हैं, हर कोई इंसान अलग अलग चीज़ें इंजॉय करना पसंद करता है। जैसे कि ये बुजुर्ग इंसान है तो यहाँ पर ये देखो कि इनको एक्सरसाइज कराई जा रही है, तो इनके बेचारे के उठ नहीं पा रहे, यही सेम एज के यहाँ पर देखो तो stop making excuses, just go for it, यानी कि आप किसी भी एज में कुछ भी कर सकते हो, एज इज जस्ट नंबर, इन्होंने ही बोल रखा है, ये ताऊ जी हमारे, age is just a number. देखो इन्होंने कितनी अच्छी बॉडी बना रखी, तो इनका शौक होगा जिम करना, तो ये जिम अभी भी करते हैं, वर्कआउट करते हैं। वहीं पे ये लेडीज देख लो, ठीक है, ये बहुत अच्छे एकदम फिट कर रखा अपने आप को, मेंटेन कर रखे है पूरा फिजिक इस तरीके से, तो ये इतने हिसाब से। वहीं पे ये एक ताऊ जी हमारे जो रनिंग कर रहे हैं, तो इनकी भी काफ़ी अच्छी फिटनेस है, वो बैठी हैं बुजुर्ग महिला देख रही हैं, भाई बहुत अच्छी फिटनेस है। ये सब सेम एज के हैं। एक हमारे ये चाचा जी देखो, इनको शायद जानते होगे आप, मिर्जापुर में देखा होगा, तो इनकी अलग फिटनेस है, ये अलग डांस कर रहे हैं, हालांकि कोई चुप करा देता है डांस कर, कर, करते करते ही। तो सभी की एज अलग होने के साथ साथ उनकी फिजिकल फिटनेस भी अलग हो जाती है, ये किसी को नहीं भूलना चाहिए। उसी के साथ साथ में अब हम मिलेंगे नेक्स्ट।
किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए सभी को गुड बाय, टेक केयर और आप सभी खुशल मंगल रहें। हमारी सीरीज़ यहीं पे ख़त्म होती है रिक्रिएशन की, और कुछ नहीं समझ में आया हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Until we meet, stay fit and stay healthy. ध्यान रखो अपना, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमसे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं Instagram पे।